चील और भट की बिल्ली, एक बार की बात है, एक खूपसूरत घास के मैदान में एक चील रहती थी जो अपनी ताकत और प्रिपा के लिए जानी जाती थी। एक तिन, जब चील घास के मैदान के उपर उड रही थी, उसने छोटी सी बिल्ली का बच्चा देखा जो खो गया था और डर गया था। बिल्ली का बच्चा अपनी मां से दूर भटक गया था और मदब के लिए रो रहा था। चील बिल्ली की दूरदशा से पेखर गयी और उसने उसकी मदब करने का फैसला किया। उसने जबटा मारा और धीरे से बिल्ली के बच्चे को अपने नुकीले पंजों में उठा लिया। वो उसे अपने घ्मूसने में ले आया और वादा किया कि जब तक वो अपनी मां को नहीं मिल लेती तक तक वो उसकी देखभाल करेगा. बिल्ली का बच्चा पहले तो डर गया, लेकिन चील कोमल और गयालू थी. उसने ना सिर्थ बिल्ली के बच्चे को अपना खाना खिलाया बल्कि अपने घ्मूसने में उसके लिए आराम दायव बिस्तर भी बनाया. उसने उसे लड़ना और भुजन के लिए शिकार करना भी सिखाया. जैसे जैसे दिन बीटने गए, बिल्ली का बच्चा और चील बहुत अच्छे दोस्त बन गए. उन्होंने अपने दिन घास के मैदान में मस्ती करने और शिकार करने में बिताए. अब बिल्ली का बच्चा सुरक्षिक महसूस करता था और अपने नए दोस्त बाद से प्यार भी करता था एक दिन बिल्ली के बच्चे की माँ उसे घूंटी हुई आई चील अपने छोटे दोस्त को जाते देख दुखी थी लेकिन वो जानता था कि उसका अब अपने परिवार के पास लोटने का समय आ गया था बिल्ली के बच्चे ने चीली को गले लगाया और उसकी दया और दोस्ती के लिए उसे धन्यवाद दिया चीर बिल्ली के बच्चे की मदद करके खुश थी और उनके द्वारा बनाए गए संबंध पर गर्थ महसूस कर रही थी वो जानता था कि सच्छी मित्रता केवल दिखावे या हैसियत में नहीं है बल्कि एक दूसरे की देखाल करने और मदद करने में है इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि सच्छी दोस्ती की कोई सीमा नहीं होती जब हम दूसरों के प्रती दया और करुणा दिखाते हैं तो हम अपने मद्वेदों की परवा किये बिना मजबूर बंधन और स्थाय मिच्छता बना सकते हैं हमें जरूरत मन लोगों की मदद करने के लिए हमेशा तयार रहना चाहिए और ऐसा करने पर हमें आजीवन एक सच्छा दोस्त मिल सकता है